हेलो फोक्स, अभी recently office of the labour commissioner Andaman and Nicobar administration ने एक एडवर्टाइजमेंट पब्लिश करा था जिसमें उन्होंने नंबर ऑफ वैकेंसीज निकाली हैं LABOUR INSPECTOR की। इसी इसी एडवर्टाइजमेंट के बारे में मैं आपको डिटेल्ड इंफॉर्मेशन देने वाला हूँ कि कितनी वैकेंसी निकाली है, क्या इसमें हमारा सिलेक्शन प्रोसीजर होने वाला है, क्या एसेंशियल क्वालिफिकेशन मांगी गई है, कौन सी डेट से पहले आपको इस फॉर्म को अप्लाई कर देना है और जितनी इन्फॉर्मेशन होंगी वो मैं आपको इसमें वीडियो में सारी प्रोवाइड करवाऊंगा। तो सबसे पहले हम पोजीशन का नाम कर, बता देता हूँ मैं आपको जो हमें ये ऑफर कर रहे हैं। तो ये LABOUR INSPECTOR की पोजीशन आप लोगों को ऑफर कर रहे हैं। नंबर ऑफ वैकेंसीज इसमें दो हैं और दोनों की दोनों अनरिजर्व्ड कैटेगरी से बिलोंग करती हैं और इसमें नीचे लिखा गया है कि ये पोजीशंस कभी भी घटा सकते हैं और बढ़ा सकते हैं, ये डिपेंड करता है स्टेट गवर्नमेंट पे इनकी और प्लस LABOUR COMMISSIONER के ऑफिस पे, कमिश्नरेट के ऑफिस पे। ये हमारी ग्रुप बी की जॉब है और जो हमारा पे ग्रेड होने वाला है वो थ-, अ, सेवन्थ पे कमीशन के अकॉर्डिंग होगा, जिसका पे ग्रेड है 35,400 से स्टार्टिंग से लेके 1,12,400 तक। एज लिमिट हमारी नॉट एक्सीडिंग 30 ईयर्स, 30 साल से जो ज़्यादा हो चुके हैं वो इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हैं, जो 30 साल से कम है वो ही लोग अभी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और एज रिलैक्सेशन गवर्नमेंट के अकॉर्डिंगली दे रखी है, जैसे एस सी एस टी जो हैं उन्हें 3 साल का, और जो सॉरी जो एस सी एस टी के बिलोंग करते हैं स्केड्यूल ट्राइब और स्केड्यूल कास्ट से उन्हें 5 साल का, 3 साल का ओ बी सी का गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग, ठीक है, जो गवर्नमेंट देती है। और ये हमें प्रॉपरली क्लासिफिकेशन दे रखा है कि एस टी को 5 साल का, ओ बी सी को 3 साल का, पी डब्ल्यू डी जो अनरिजर्व से बिलोंग करते हैं उन्हें 10 साल का, पी डब्ल्यू डी जो ओ बी सी से बिलोंग करते हैं उन्हें 13 साल का, पी डब्ल्यू डी जो स्केड्यूल ट्राइब से बिलोंग करते हैं उन्हें 15 साल का, एक्स सर्विसमैन को 3 साल का। तो यही सारी हमारी चीज़ें बताई गई हैं इसमें। एसेंशियल क्वालिफिकेशन पे आ जाते हैं। जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो लॉ की डिग्री मांगी गई है। दूसरी चीज़ पोस्ट ग्रेजुएशन मांगा गया है कि अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट हैं तो आप कौन से में, या आपने डिप्लोमा कर रखा हो सोशल वर्क में, लेबर वेलफेयर में, इंडस्ट्रियल रिलेशन में, सोशोलॉजी में, अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री कर रखी हो प्लस अगर आपने डिप्लोमा भी कर रखा हो, दोनों में से डिप्लोमा या पोस्ट ग्रेजुएट दोनों में से आपने जो भी चीज़ें इन स्पेशलाइज चीज़ों में कर रखी हो, social work, labour welfare, industrial relation, sociology, तो आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं, आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। कैंडिडेट शुड, और आपको ये जिस दिन आपका इंटरव्यू होने वाला होगा या जिस दिन आपका ये सारी फॉर्मेलिटीज़ फाइनल लिस्ट से पहले आपका ये सारा रिजल्ट आ जाना चाहिए। अब एसेंशियल क्वालिफिकेशन के बाद इन्होंने एसेंशियल क्वालिफिकेशन में लिखा है कि आपको 2 साल का एक्सपीरियंस भी चाहिए, 2 years of experience dealing with labour law. आपने लेबर लॉ में डील करा हो, जैसे आप प्रैक्टिसिंग advocate है जिन्होंने लॉ कंप्लीट करी होगी और वो अपने साथ बार में, बार में उन्होंने अपने आप को रजिस्टर करवाया होगा बार एसोसिएशन के साथ, तो वो प्रैक्टिस कर रहे होंगे, तो उनकी प्रैक्टिस लेबर लॉ में ज़रूर होनी चाहिए। ये 2 ईयर का एक्सपी-, 2 ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए उनका, like planning and execution of various labour welfare activities, ठीक है। और note, candidate should upload experience certificate in prescribed form में। नीचे इन्होंने प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट दे रखा है, वो मैं आपको अभी दिखाऊंगा।
अब डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन क्या मांगी है इन्होंने? डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन मांगी है इन्होंने कि अगर डिप्लोमा लेबर लॉ में रहेगा किसी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से तो और भी अच्छा है। तो ये डिज़ायरेबल है। डिज़ायरेबल एसेंशियल आप अगर फुलफिल करते हैं आप फिर भी ये फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन जो डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन भी फुलफिल करता है उसको थोड़ा अपर एज रहता है, यही बेनिफिट होता है और यही डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन का मतलब होता है। अब सेंटर फॉर RECRUITMENT एग्जाम, आपका सेंटर एग्जाम, आपका RECRUITMENT प्रोसीजर कहाँ होने वाला है? वो आपका होने वाला है पोर्ट ब्लेयर में। जो आपका, अगर आप दिल्ली से फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो आपको एग्जाम देने पोर्ट ब्लेयर ही जाना पड़ेगा, क्योंकि centre for RECRUITMENT exam Port Blair ही रखा गया है इन्होंने। ये फॉर्म आपको अप्लाई कैसे करना है, मैं आपको इस पूरे फॉर्म को, पूरे इस एडवर्टाइजमेंट को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, प्लस आपको जहाँ क्लिक करके आपको लिंक दे दूँगा मैं, जहाँ से आपको क्लिक करके आप डायरेक्टली एक फ-, उस पर अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो ये लिंक है, अ, इसके नीचे हमारा सिलेबस दे रखा है कि हमारा क्या-क्या एग्जाम में आने वाला है, मिनिमम वेजेस एक्ट आने वाले हैं, जो भी लेबर लॉ के सब्जेक्ट्स है बेसिकली, जो ह्यूमन रिसोर्स, जिन्होंने ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट कर रखा होगा या एमबीए कर रखी होगी एचआर में, उनके लिए ये सिलेबस बहुत आसान होगा। बाकी लॉ वालों के लिए भी ये सिलेबस आसान होगा। तो minimum wages act, payment of wages act, building and other construction workers act 1996, child labour act, payment of bonus act, gratuity act, ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी है, यही आपका सिलेबस है। और पार्ट 2 में जहां आपसे जनरल नॉलेज पूछा जाएगा 20 मार्क्स की, ठीक है। अब इसमें फीस क्या है, जो लड़कियां हैं जो S C, S, sorry, S T scheduled tribe से बिलोंग करती हैं और पी डब्ल्यू डी से बिलोंग करती हैं, वो इसमें उनके लिए फी, अ, वो क्या बोलते हैं, उन्हें ज़ीरो कॉस्ट है, उन्हें ये फ़ी पेमेंट नहीं है, उनको एग्जेम्प्ट करी गई है। और बाकी बच्चों को 25 रुपए की फ़ी पे करना है। अब इम्पोर्टेंट डे क्या है, आपको इस फॉर्म को थर्ड ऑफ जून 2023 12 बजे से पहले आपको ये फॉर्म अप्लाई कर देना है। एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ, इट्स थर्ड ऑफ जून 2023, 3 जून 2023 से पहले आपको ये फॉर्म अप्लाई कर देना है, 12 बजने से पहले। उसके बाद ये लिंक बंद हो जाएगा। और इसमें और इन्फॉर्मेशन है कि हमें रेजोल्यूशन, आपको कोई चीटिंग कैंडिडेट में गिल्टी ऑफ मिसकंडक्ट नहीं करना, आपको कोई चीटिंग की चीज़ें लेके नहीं जानी है, जो भी है नॉर्मल एग्जाम करते वक्त आपको ये सारी चीज़ें कि आपको कुछ भी कैरी नहीं करना है अपने साथ, वही सब चीज़ें बताई गई हैं। मैं आपको नीचे दिखा देता हूँ कि जो प्रैक्टिसिंग advocate है उन्हें, उन्हें कौन सा फॉर्मेट में अपना वो लाना है। ये फॉर्मेट नीचे दे रखा है, बार फॉर एडवोकेट्स। आपको अपने बार में जहाँ भी आप अपने आप को, जो भी कोर्ट में आप रजिस्टर आपने अपने आप को करा रखा होगा बार एसोसिएशन के साथ, आप नीचे वहाँ ऑफिस में जाएँगे, आप उनको ये फॉर्मेट देंगे, वो आपको विद इन मिनट्स में बना के दे देते हैं। और जो आपका एसोसिएशन का जीता होता है वो आपको इसमें अपना साइन वाइन करके दे देता है। तो ये कोई इशू नहीं है इसके साथ, आपको ये इसी फॉर्मेट में लेके आपको ये सबमिट करना है जब आप यहाँ से जाएँगे, जब आप पेपर देने के बाद सिलेक्ट होंगे। और उसके बाद जो नॉन एडवोकेट्स हैं उनके लिए ये फॉर्मेट दे रखा है, आपको इस फॉर्मेट में चीज़ें करनी है। बाकी अगर आपको कोई इशू हो और आपको अगर कुछ चीज़ समझ ना आई हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं आपको वहाँ रिप्लाई कर दूंगा।
बाकी अदरवाइज आपको अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thank you so much.